Hello everyone, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब लोग? आशा करती हूँ आप सब लोग अच्छे होंगे। गाइज आज की वीडियो में मैं आप लोगों के साथ शेयर करने जा रही हूँ very very easy eyes makeup look. सबसे पहले आपने लेना है कंसीलर। आपने कंसीलर लेना है क्लाइंट की स्किन टोन से वन या टू टोन लाइटर कंसीलर। उसे अच्छे से ब्लेंड करने के बाद फिर मैंने पाउडर से लॉक कर दिया था ताकि आइज़ makeup जो है पैची ना हो। उसके बाद मैंने एक लाइट पिंक कलर का यूज़ किया है एज अ ट्रांजिशन शेड और उसे बहुत अच्छे तरीके से ब्लेंड कर दिया है। आउटर कॉर्नर में मैंने थोड़ा सा डार्क पिंक कलर लिया है और उसे भी बहुत अच्छे तरीके से ब्लेंड कर दिया है, जैसा कि आपको वीडियो में दिखाया गया है। उसके बाद जो शेडो एरिया है वहाँ पर मैं यूज़ करूँगी मेटेलिक शेड, जिसे आप शिमरी शेड भी कहते हैं। आई शेडो की पैलेट में ना कुछ मैट कलर होते हैं जिनमें चमक नहीं होती, उन्हें मैट कलर कहते हैं, और जिनमें कुछ शाइन होती है उन्हें मेटेलिक शेड या शिमरी शेड कहते हैं। उसे फ्लैट ब्रश से मैंने बहुत अच्छे तरीके से लगा दिया है, कोई भी कट क्रीज नहीं दी मैंने, प्रॉपर ऐसे ही मैंने इसे लगा दिया है। देखिए कितना अच्छा और प्यारा लुक आ गया है। आउटर कॉर्नर पर थोड़ी सी डेप्थ क्रिएट करने के लिए मैंने फिर से हल्का सा वही कलर यूज़ किया है, उसे बहुत अच्छे तरीके से ब्लेंड कर दिया है, यानी डार्क पिंक कलर। अब मैं यूज़ कर रही हूँ आईलाइनर। मैं लिक्विड आईलाइनर का यूज़ कर रही हूँ और ये जो मेरी स्टूडेंट है इनकी आइज़ काफ़ी छोटी हैं। गाइज़ अगर आप ज़्यादा छोटी आइज़ पर वर्क कर रहे हैं तो आपने ध्यान देना है कि आप ज़्यादा मोटा आईलाइनर ना लगाएं। मैंने सिंपल सा ही आईलाइनर इनको लगा दिया है। उसके बाद मैं आईब्रो को डिफाइन कर रही हूँ। आईब्रो को डिफाइन करने के लिए मैंने यूज़ किया है पीएसी का आईब्रो डिफाइनर। गाइस जब भी आप आईब्रो को डिफाइन करते हैं ना तो आपने क्या करना है, हमेशा बीच में से स्टार्ट करें। अगर आप ज़्यादा आगे से स्टार्ट करते हैं ना तो कई बार क्या होता है, बहुत सारा प्रोडक्ट आगे की साइड लग जाता है जो कि काफ़ी ड्रामेटिक लगता है। इसलिए मैं बीच में से स्टार्ट करती हूँ ताकि जितना भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट है वह पीछे की साइड चल जाए। उसके बाद जो आपका कुछ प्रोडक्ट ब्रश में बच जाता है आपने उसे ही आगे की साइड लगाना है। उसके बाद मैंने इस पुली से उसे सेट कर दिया था। तो देखिए कितना प्यारा इनका लुक आया। मैंने कोई शेप नहीं दी, इनकी जो शेप थी ना उसी को ही मैंने इन्हेंस किया है। उसके बाद ब्रोबोन को मैं हाईलाइट कर रही हूँ। ब्रोबोन को हाईलाइट करने के लिए मैंने ग्लैम 21 का हाईलाइटर यूज़ किया है जो कि काफ़ी अच्छा हाईलाइटर है। अब मैंने उसी आई शेडो पैलेट में से जो मैंने यूज़ की थी थोड़े से ग्लिटरी पार्टिकल इनकी आइज़ पर लगा दिए हैं जिनका बहुत अच्छा इफेक्ट आइज़ में दिखाई दे रहा है। कोई भी मैंने ग्लिटर ग्लू यूज़ नहीं किया, ये अपने आप से चिपक जाते हैं। और पैलेट मैंने यूज़ की है डिलांसी की पैलेट। और आइज़ में इतना काम करने के बाद मस्कारा यूज़ कर रही हूँ क्योंकि मैं कोई भी आई लैशेज़ वगैरह यूज़ नहीं कर रही, तो इसलिए मस्कारा यूज़ करना तो बनता है ताकि आइज़ में अच्छा सा वॉल्यूम आ जाए। मैं मस्कारा यूज़ कर रही हूँ मेबलिन कोलोसल मस्कारा जो कि काफ़ी अच्छा मस्कारा है। अगर आप अफोर्डेबल में कोई वाटरप्रूफ मस्कारा ढूंढ रहे हैं तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं। ब्राइडल makeup में भी मैं इसका यूज़ करती हूँ, मुझे इसका रिज़ल्ट बहुत बहुत पसंद है। गाइज़ अगर आपको मेरे चैनल की वीडियो यूज़फुल लगी हो, इंटरेस्टिंग लगी हो, नॉलेजफुल लगी हो, अगर आपको मेरा आइज़ makeup पसंद आया हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पर देखना चाहेंगे। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।